Muashara, Maishat, Media, Mazhab और माँ।
अस्सलाम वालेकुम। Channel M5 से Nasreen Hussain परवेज़ आपसे मुखातिब है। जनाब, नई हुकूमतें आ गई हैं, सिर्फ फ़ेडरेशन में नहीं बल्कि प्रोविंसेस में भी तकरीबन ये काम मुकम्मल हो गया है। हम अपने प्रोविंस की बात करेंगे, कराची सिंध की बात करेंगे। कराची से पहली मर्तबा एक तो चीफ़ मिनिस्टर, कभी कराची से चीफ़ मिनिस्टर ना निगरान सेटअप में और ना ही मुंतखब जिसे सो कॉल्ड कहा जाता है। आ, मेरे हिसाब से तो निगरान सेटअप में भी बंदा मुंतखब ही होता है, उसको ज़्यादा बेहतर लोग सेलेक्ट करते हैं, मुंतखब करते हैं बनिस्बत उन भेड़ बकरियों और जानवरों के जिनको वोटर कहा जाता है, जिन बेचारों को यही नहीं पता होता कि जिसे वो वोट देने जा रहे हैं वो कौन है, वो उसे जानते ही नहीं। बस उसको कहा जाता है बल्ले पे ठप्पा मारो, तीर पे ठप्पा मारो, तुम शेर पे ठप्पा मार दो, तुम साइकिल पे मार दो। उसे नहीं पता, उसको पैसे मिलने हैं, बिरयानी की प्लेट मिलनी है या उसको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का लिफाफा मिलना है, बस इसके एवज़ वो ठप्पों के ऊपर ठप्पा लगा के आ जाता है। जनाब अली, हम समझते हैं कि ये जो निगरान सेटअप आते हैं ये वो लोग मुंतखब करते हैं जिनके अंदर इतना शऊर ज़रूर होता है कि कौन इस निगरान सेटअप को ठीक से चला सकेगा। हम अब इस तरफ आते हैं कि भाई चलाइए ओथ टेकिंग हमारे चीफ मिनिस्टर की तो चला दें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
मैं
जस्टिस Maqbool baqar
सदक़े दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं
सदक़े दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं
खुलूस नीयत से Pakistan का हामी और वफादार रहूँगा।
खुलूस नीयत से Pakistan का हामी और वफादार रहूँगा।
तो देखा आपने जनाब Maqbool baqar साहब जो हैं वो हमारे नए चीफ मिनिस्टर हैं। Justice Maqbool Baqar, retired chief justice Sindh high court और रिटायर्ड जस्टिस सुप्रीम कोर्ट। बड़ी उम्मीदें और बड़े आस इनसे लोगों ने लगा ली हैं पूरे सेटअप से, पूरे निगरान सेटअप से। वजह क्या है? वजह एक तो ये है कि इस दफ़ा बहुत छान कर पटक कर लाया गया है और इनको इख्तियारात दिए गए हैं कुछ, जो कभी किसी caretaker government को वो अथॉरिटीज़ नहीं दी गई जो अथॉरिटीज़ इन लोगों को दी गई हैं। लेकिन ये वाज़े नहीं किया गया। आम लोग ये जानना चाहते हैं कि वो अथॉरिटीज़ क्या क्या हैं। क्या निगरान सेटअप का chief minister of the province या prime minister of the of the national government, क्या वो किसी करप्ट आदमी पर हाथ डाल सकता है? क्या वो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज़ जो हैं हमारी, जो इन्वेस्टिगेशन करती हैं चोरी चकारियों की, डकैतियों की, लुटमार की, करप्शन की, क्या वो उनको हिदायत दे सकते हैं कि जी इनकी जो लोकल लेवल पर है, प्रोविंशियल लेवल पर वो चीफ मिनिस्टर देंगे और जो फेडरल सेटअप है तो वो Prime minister साहब देंगे। ज़रा ये वाज़े कर दिया जाए। सब लोग यही पूछ रहे हैं कि भाई किसी चैनल ने मेन स्ट्रीम Media के ये तो कह दिया कि इनको इख्तियारात दे दिए गए हैं, लेकिन वो इख्तियारात है क्या? क्या उन इख्तियारात के इस्तेमाल से आवाम को कोई फ़ायदा होगा? अगर आवाम को उससे कोई फ़ायदा पहुंचता है तभी तो लोग कह रहे हैं कि इसी को फिर चलने देना। वो जो मुंतखब हुकूमतें आती हैं ना, वो तो एक ऐसा मैंडेट लेके आती हैं कि पहले उन्होंने अपना election पे ख़र्च किया हुआ इन्वेस्टमेंट निकालना है बाहर, और दूसरा काम ये होता है कि अपने लोग कहाँ कहाँ भर्ती करने हैं, कितने रिश्वत लेके भर्ती करने हैं, पोस्टिंग ट्रांसफ़र्स कितनी करनी है। जैसे अभी पिछली गवर्नमेंट में बुज़दार और गोगी एंड पार्टी एंड पिंकी पीरनी के अहकामात के ज़रिए जितनी लूटमार हुई ब्यूरोक्रेसी की पंजाब में, ख़ास तौर पे डीएमजी, चूँकि वो कमाते भी बहुत हैं। एक डिप्टी कमिश्नर से जो सुना गया है छः महीने के लिए पैसे लिए जाते थे कि छः महीने बाद तुम हटा दिए जाओगे, फिर दूसरा डीसी आएगा, फिर उससे पैसे लिए जाएंगे। चार साल ये तमाशा होता रहा। दो साल बाद जाकर ये चीज़ें खुलनी शुरू हुई, जबकि हमारे चीफ ऑफ मौजूदा chief of army staff general Asim Munir जो उस वक्त D G I S I थे, उन्होंने जाकर इमरान खान साहब से कहा भी कि देखिए आपकी बेगम जो है ना, वो ये ये काम उन्होंने शुरू किए हुए हैं। तो पहले तो उन्होंने उनको यकीन नहीं आया, कहने लगे अच्छा is it possible? तो उन्होंने कहा जी मैं आपको हक़ाइक़ बता रहा हूँ कि ये आपकी अच्छी भली गवर्नमेंट, लोगों को आपसे बड़ी उम्मीदें हैं कि आप चेंज लेकर आएंगे, तो ये आपकी गवर्नमेंट के लिए ये चीज़ ठीक नहीं है, आप इसको चेक कर लें, घर में चेक कर लें। अब घर में वो चेक करे जिसका घरवाली पर कोई इख्तियार हो, वो तो पता चला घरवाली के सारे इख्तियारात थे, वो चलाती थी उनको। तो यही होता है, जो शाख नाजुक पे बनेगा आशियाना ना पायदार होगा। वही हुआ है, वही हुआ है।
तो जनाब हमारे नए Prime minister साहब जनाब अनवर काकड़ साहब, बहुत अच्छी रेपुटेशन। और हाँ, फेडरेशन में जो कैबिनेट आई है उसमें 40 परसेंट लोग तो बहुत अच्छे हैं, जैसे शमशाद अख्तर साहिबा हैं, यानी फाइनेंशियल टीम जिसकी हमें ज़रूरत थी कि बेहतरीन फाइनेंशियल टीम चाहिए। शायद बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि जब वो स्टेट बैंक की गवर्नर थी और उसके बाद उनको थोड़ा वक्त दिया गया था तो पूरा बजट बनाकर देकर गई थी। She is so capable and she have done it so successfully. उसके बाद क्या हुआ, वो कहानी, वो फसाना जो है वो तो बड़ा दर्दनाक है। बहरहाल अब दूसरा जो आज मैंने देखा उनको, मुर्तज़ा सोलंगी साहब, चूँकि बुनियादी तौर पे वो जर्नलिस्ट हैं और पढ़े लिखे आदमी हैं, प्रैक्टिकल जर्नलिज्म में रहे हैं, प्रैक्टिसिंग जर्नलिज्म में रहे हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छी बात की कि जो अब मैं उसको उर्दू में तर्जुमा कैसे करूं, वर्क, उन्होंने उनका उनका मतलब ये था उर्दू में कि लाउडर देन स्पीक, तो वो आ, का मतलब ये था कि बक बक ज़्यादा जो बैठ के लोग करते रहे हैं और काम कुछ नहीं, कुछ नहीं आता जाता, हर वक्त बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंसें हो रही थी। वो मरियम औरंगज़ेब को तो काम ही कोई नहीं था, और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या होती थी, इमरान ये कर गया है, फलाना वो कर गया है, ढिमक्का ये कर गया, उसने ये कर दिया, उसने ये बिगाड़ दिया, बदतमीज़ी, लैंग्वेज भी ख़राब, हम मानते हैं कुछ चीज़ें उसमें सही थी, पर एक दफ़ा हो गया ना यार, हर वक्त यही रोना गाना, और लोग तंग थे कि कब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म, और हर चैनल को मजबूरन वो चलानी पड़ती थी। चलिए हो सकता है प्राइवेट चैनल्स तो पैसे भी लेते हों, मालूम नहीं, गवर्नमेंट के लोग यही कहते थे कि जी इसलिए चला रहे हैं प्राइवेट चैनल्स के ये पेड कंटेंट होता है, तो हमने लिखा हुआ देखा तो नहीं पेड कंटेंट। बहरहाल अब दूसरी तरफ आइए, जो अब मौजूदा सोलंगी साहब जो हैं उनसे सबसे ज़्यादा एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि सबसे पहले वो सरकारी टीवी को ठीक कर लें। ये हमने सबसे कहा, ठीक करना आता होता तो ये पुराने लोग करते ना। अगर उनके पास कोई हल नहीं है तो लोगों से सजेशंस मांग लें, बहुत आएंगी सजेशंस, उसी में से आप देखिएगा जो आपको ठीक लगे सोलंगी साहब, आप वो काम कर लीजिएगा। बस हम तो समझते हैं Media और Economy ठीक हो जाए तो भी बेहतर है। एजुकेशन और हेल्थ तो चूँकि प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स हो चुके हैं बदकिस्मती से, अट्ठारहवीं तरमीम की मेहरबानी से, और उसका जो फ़ायदा उठाया गया है प्रोविंसेस में, हेल्थ और एजुकेशन का बेड़ा गर्क होकर रह गया, ख़ास तौर पर सूबा सिंध में। अब हम आते हैं अपने प्रोविंस की तरफ। जनाब जस्टिस Maqbool baqar साहब, आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं, आप जितने पढ़े लिखे हैं और आपके पास दरबार और सरकार के हवाले से जो मजहबी अहकामात मौजूद हैं वो बहुत कम लोगों के पास होते हैं। जेन्युइन ऑर्डर्स हैं दरबार के और सरकार के और हाकिमों के लिए। और आप अबव ऑल आप तो जज रहे हैं, आपने हाई कोर्ट के तमाशे भी देखे हुए हैं और एपेक्स कोर्ट के भी, सुप्रीम कोर्ट के भी, तो आपको अच्छी तरह मालूम है कि हाकिमों के बारे में सबसे ज़्यादा शिकायत क्या आती हैं। और इख्तियारात भी मिल गए हैं। हमने पहले ही कहा कि ये वाज़ेह कर दिया जाए कि वो कौन कौन से इख्तियारात हैं जो caretaker government को दिए गए हैं। अल्लाह ताला आप सब लोगों को कामयाब करे रब्बुल आलमीन। और मैं इस सेलेक्टेड कैबिनेट्स जो है प्रोविंशियल एंड नेशनल कैबिनेट, इनको ज़्यादा बेहतर कैबिनेट्स समझती हूँ। और वो होता है कि अल्लाह का करना कुछ हो जाता है। मैं चार पांच क्लिप्स में चीख चुकी थी कि भाई हमें election, हमें ज़रूरत ही नहीं है अभी, हमें election और जमहूरियत की, वो जमहूरियत जिसके मायने जिस कौम को नहीं पता है, वो election जिसका मेयार मुंतखब करने का क्या है वो लोगों को नहीं पता है। तो अभी हम पहले लोगों में वो शऊर बेदार करें कि उन्हें किस तरह के आदमी को वोट देना चाहिए और जमहूरियत का मतलब क्या होता है। जब ये समझ में आ जाए, शऊर आ जाए, फिर election करा लीजिएगा। वो अल्लाह का करना ऐसा, और हम कह रहे थे election होंगे ही नहीं, तो अब अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि जैसे ये गवर्नमेंट्स बनी है तो पहली दफ़ा कोई अच्छा काम sikandar sultan साहब ने कर लिया और पहले करने वाला काम शुरू कर दिया, यानी कि डिलिमिटेशंस पर काम शुरू हो गया। इस्लाहात पर भी हो जाए, रिफॉर्म्स की बहुत बात हो रही है। और हमने पिछले ही क्लिप में ये कहा था कि डीलिमिटेशंस के साथ अगर प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन का भी मामला तय हो जाए तो बहुत अच्छा होगा। तमाम इस्लाहात जो हमने की थी उसमें से कम अज़ कम ये एक पहलू तो सामने आ जाए। अभी ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ और वी वोटिंग जो है आपकी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग जो है, जो मशीन्स से होगी, अभी उस पर कोई फ़ैसला नहीं हो सका है, लेकिन कम अज़ कम जो हो सकता है मैनुअली वो तो आप कर लें। और हम दुआगो हैं आप सब लोगों की कामयाबी के लिए। ये याद रखिए कि अगर इख्तियारात भी मिले हैं पहली मर्तबा हिस्ट्री में caretaker गवर्नमेंट्स की, तो सोचिए कि अल्लाह ने कोई काम लेना है आपसे। ये कांटों की सेज है, ये हुकूमतें जो मिलती हैं ना, ये कांटों की सेज है, ये फूलों की सेज नहीं है। ये ख़जाने पे, चूँकि मैं पिछले दिनों पढ़ रही थी कि लोगों को लगा दिया तरानों पे और ख़ुद बैठ गए ख़जानों पे। ये बच्चे जो है ना, ये हमारे हर बच्चा, ये मेरा जो प्रोड्यूसर है, ये स्टूडेंट है, और इसने मुझे यूनिवर्सिटी के लड़कों ने कहा कि ये इतना किया है ये वायरल कि ख़ुद बैठ गए ख़जानों पे और कौम को लगा दिया तरानों पे। बात तो बिल्कुल सही है, तराने भी होने चाहिए, लेकिन ख़जाने का भी तो हिस्सा अवाम का, अवाम के को मिलना चाहिए ना, वो किधर है? जवाब का इंतज़ार है। खुदा हाफिज़।
अफ़सानाए हस्ती हम अपने आका को सुनाए जाते हैं।
अफसानाए हस्ती हम अपने आका को सुनाए जाते हैं। उम्मीद लगाए बैठे हैं।